हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आपको अपने चैनल EXAMCRACK में BSSC EDU TERIA का सेट नंबर चार का जीके जीएस का फुल सोल्यूशन कराया जा रहा है। कृपया लास्ट तक बने रहें वीडियो में। यदि नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, जिससे कि आपको इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो जाएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। आइए प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान असत्य है? तो ऑस्ट्रेलिया हरिकेन, ये जो है गलत है। ऑस्ट्रेलिया में चलता है उसे बिली बिली नाम से जाना जाता है। दक्षिण पूर्व अमेरिका में टार्नेडो के नाम से जाना जाता है। पश्चिम प्रशांत महासागर में टाइफून के नाम से जाना जाता है। हिंद महासागर में चक्रवात के नाम से जाना जाता है। ये तीनों बी सी डी सही है, ए गलत है। आंसर हो जाएगा ए। दूसरा प्रश्न संख्या करा कौन सा शीतोष्ण मरुस्थल नहीं है? शीतोष्ण नहीं है तो सोनोरन जो अमेरिका में पाया जाता है ये गर्म मरुस्थल है। डी नंबर ऑप्शन गर्म मरुस्थल है। अगला ए नंबर का रहा है गोबी मरुस्थल मंगोलिया में पाया जाता है। पेंटागोनिया, पेंटागोनिया मरुस्थल जो है ये दुनिया का सबसे जो है सूखा मरुस्थल पाया जाता है पेंटागोनिया। अगला नामीबिया, नामीबिया भी जो है शीत मरुस्थल है। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नदी पांच देशों की राजधानियां से गुजरती है? पांच देशों की राजधानियां से गुजरने वाली नदी डेन्यूब है। वो कौन कौन सा देश है? तो बुखारेस्ट जो कि रोमानिया की राजधानी से गुजरती है, ब्रातिस्लावा जो कि स्लोवानिया की राजधानी से गुजरती है, बेलग्रेड की राजधानी, बेलग्रेड जो युगोस्लाविया की राजधानी से गुजरती है, बुडापेस्ट हंगरी की राजधानी है वहाँ से गुजरती है, और वियना जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी है वहाँ से भी गुजरती है और काला सागर में गिरती है। वोल्गा नदी के बाद यूरोप की सबसे लंबी नदी डेन्यूब नदी है दूसरी। कारण निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है तो ऑप्शन के न्यू गिनी द्वीप सबसे बड़ा है। वर्ल्ड में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड है। ग्रीनलैंड के बाद कौन सा है? तो न्यू गिनी दूसरा नंबर पर है वर्ल्ड में। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से पाँच नंबर प्रश्न, करेवा भू आकृति कहाँ पाई जाती है? करेवा कहाँ पाई जाती है? तो ये आपको पाया जाता है कश्मीर हिमालय में। करेवा में जो है काजू की खेती के लिए प्रमुख है, केसर की खेती के लिए प्रमुख, सॉरी काजू नहीं केसर के लिए। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न है निम्नलिखित धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है तो केनारी की धारा, केनारी की धारा जो उत्तरी अटलांटिक महासागर में बहती है। केरोसियो की धारा, कैलिफोर्निया की धारा, हम्बोल्ट की धारा, ये सभी प्रशांत महासागर से संबंधित हैं। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि भारतीय जनगणना के अनु 2011 के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? तो 918 है बिहार का लिंगानुपात, 918 था।
और भारत का बोलेगा तो 943 था पूरे भारत का। अगला प्रश्न संख्या करा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है? गोदावरी की सहायक नदी नहीं है तो ये आपको दूध गंगा नदी किसकी नदी है? तो यह कृष्णा की सहायक नदी है, इसलिए बाकी पेन गंगा, वेन गंगा, इंद्रावती ये सभी गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन बिहार में नहीं पाए जाते हैं? बिहार में नहीं पाए जाते तो सदाबहार वन बिहार में नहीं पाया जाता। सदाबहार वन 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले स्थानों पर पाया जाता है, जो भूमध्य रेखा के आसपास पाया जाता है। आर्द्र पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती और तराई वन बिहार में पाया जाता है। प्रश्न संख्या दस, पुनपुन नदी गंगा में किस स्थान पर मिलती है? तो पुनपुन नदी गंगा में फतुहा के पास मिलती है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए सही। अगला प्रश्न संख्या ग्यारह कर रहा है कि रागी के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का? रागी मड़ुआ को बोला जाता है, तो मड़ुआ के उत्पादन में बिहार का प्रथम स्थान है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या, बिहार में सबसे अधिक उत्पादन दरभंगा जिला का करता है मड़ुआ में। अंडमान द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर कौन सा? अंडमान निकोबार, अंडमान द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर हो जाएगा Saddle Peak, option number A हो जाएगा। सैडल पीक की ऊंचाई कितनी है? तो सात सौ सैंतीस मीटर में है। ठीक है, अगला प्र, इसमें कह रहा है कि माउंट थुलियर जो है ये निकोबार द्वीप समूह का सबसे ऊंची चोटी है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी बोलेगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के तो माउंट डियोवेली हो जाएगा, जो कि ऑप्शन सी में है। अगला प्रश्न है, ये जो माउंट मणिपुर नाम है यह माउंट हैरियट का नाम बदल करके माउंट मणिपुर रखा गया। यह अंडमान में पर्यटन के लिए प्रसिद्ध अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अगला प्रश्न है, आठ डिग्री चैनल किसके मध्य स्थित है? आठ डिग्री चैनल स्थित है मालदीव और मिनिकाय के बीच जोड़ता है। नौ डिग्री चैनल मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच बोलता है। छोटा अंडमान और कार निकोबार के बीच दस डिग्री चैनल जोड़ता है। आंसर हो जाएगा ए नंबर सही। अगला प्रश्न संख्या कह रहा है कि रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब किस टीम ने जीता? रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब मध्य प्रदेश ने जीता है, मुंबई को हरा करके। ऑप्शन हो जाएगा डी सही आंसर। और इसका आयोजन रणजी ट्रॉफी 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका आयोजन किया गया था बेंगलुरु में, Chinnaswamy stadium, M Chinnaswamy stadium में किया गया था। ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या पंद्रह नंबर का रहा, निम्नलिखित में से किस बौद्ध भिक्षु के आग्रह पर महात्मा बुद्ध ने बौद्ध संघ में स्त्रियों को प्रवेश देना स्वीकार किया था? तो आनंद बौद्ध भिक्षु के कहने पर जो है बौद्ध धर्म में जो है स्त्रियों को प्रवेश जो है बुद्ध ने दिए थे, उन्हीं के आग्रह पर दिए थे। प्रथम बौद्ध संगीति में राजगीर में हुई थी, जिसमें कि आनंद ने सम्मिलित हुआ था। अगला प्रश्न संख्या करा कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी नेपाल के तराई क्षेत्र में यहाँ जन्म हुआ था। प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे? तो सारनाथ में थे। कुशीनगर में सबसे अधिक उपदेश दिए थे।
अगला प्रश्न क्या है कि तुर्कान चहलगानी का निर्माण किसने किया था? तो इसका निर्माण इल्तुतमिश ने किया था। तुर्कान चहलगानी का विनाश किसने किया था? तो विनाश बलबन ने किया था। यह चालीस गुलामों का एक दल होता था। इस रजिया सुल्ताना जो है पहली स्त्री दिल्ली सल्तनत की शासिका बनी थी। मजम उल बहरीन दो समुद्र का संगम की रचना किसके द्वारा किया गया था? तो दारा शिकोह के द्वारा किया गया था। इस पुस्तक दो समुद्र का संगम जो है रचना किया था दारा शिकोह ने। हिंदू और इस्लाम धर्म को एक ही ईश्वर की प्राप्ति के दो मार्ग बताया इस पुस्तक में। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि बम्बई का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो गेराल्ड अंगियार था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, जॉब चरण कोलकाता के संस्थापक थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो यह मेरठ से प्रारंभ हुआ था, दस मई को हुआ था। आंसर हो जाएगा ए। मेरा झांसी से नेतृत्व किया था झांसी की रानी, दिल्ली से नेतृत्व किया था बहादुर शाह जफर द्वितीय, जिसका सेनापति था बख्त खां, कानपुर से नाना साहब था। इक्कीस नंबर पर संख्या करा, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के लेखक कौन है? वंदे मातरम के लेखक Bankim Chandra Chatterjee. Option number A सही हो जाएगा। दीनबंधु मित्र नील दर्पण के रचनाकार हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है जन गण मन के रचना किए थे। अगला प्रश्न संख्या करा, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी है? तो अठारह सौ पैंतीस के लॉर्ड मैकाले के स्मरण पत्र से बना पड़ी है, जो ऑप्शन हो जाएगा सी। अठारह सौ चौवन वुड डिस्पैच जो डलहौजी के शासनकाल में शिक्षा से संबंधित आया था। हंटर आयोग भी शिक्षा से संबंधित है। अठारह सौ बेरासी में रिपन के शासनकाल में लाया गया था। डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर उसके अध्यक्ष थे। आगरा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? आगरा शहर यमुना नदी के किनारे स्थित है, गंगा नदी के किनारे पटना स्थित है, भागलपुर स्थित है, गोमती नदी लखनऊ है, गोमती नदी के किनारे स्थित है, सरयू नदी के किनारे कौन सा? तो अयोध्या स्थित है। अगला प्रश्न है, न्यू इंडिया समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था? तो यह एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। नवजीवन या यंग इंडिया महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। सर्च लाइट के संपादक सच्चिदानंद सिन्हा थे। बीजी तिलक किसके थे? मराठा और केसरी के थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ पचासी के महासचिव कौन थे? तो उस समय महासचिव ए ओ ह्यूम थे। गवर्नर जनरल बोले तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। और उस समय फर्स्ट अधिवेशन में बहत्तर प्रतिनिधि भाग लिए थे। अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को हुआ था इसका मुंबई में। अगला प्रश्न क्या, हाल ही में किस देश के पुरुष बैडमिंटन टीम ने बैंकॉक में फाइनल में इंडोनेशिया को तीन जीरो से हटाकर पहली बार हराकर जो है थॉमस कप का खिताब जीता है? तो पहली बार थॉमस कप का खिताब किसने जीता? इंडोनेशिया को हराकर भारत ने। इंडोनेशिया सात बार के चैंपियन को हरा करके भारत ने पहली बार जो है थॉमस कप का खिताब जीता है। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है क्या? सत्ताईस नंबर, मुद्रास्फीति के कारण किसको लाभ होता है? मुद्रास्फीति के कारण किसको लाभ होता है? मुद्रास्फीति के कारण ऋणी को लाभ होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कतर में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी। इस किताब में आंसर गलत दिया हुआ है, ए दिया हुआ है यूएई, जो कि फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन हो जाएगा कतर में होगा। और इसके बाद वाला आयोजन यूएसए में होगा। अगला प्रश्न क्या, निम्नलिखित में से किस राज्य में कुल भौगोलिक क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत वन है? तो मिजोरम में अधिकतम प्रतिशत में वन है। मिजोरम में 84.5% वन है। इसके five three percent, eighty four point five three percent है। इसके बाद कहाँ? तो अरुणाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर उनासी दशमलव थ्री थ्री परसेंट है। इसके बाद मेघालय में है छिहत्तर परसेंट। मध्य प्रदेश वन के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे अधिक है। भारत में पहली जनसंख्या नीति की घोषणा कब की गई थी? पहली जनसंख्या नीति की घोषणा की गई थी आपको उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। दूस-, अभी लेटेस्ट में जो जनसंख्या नीति चल रही है दो हज़ार ईस्वी वाला चल रही है वर्तमान जनसंख्या नीति। भारत के unified payment UPI, unified payment interface UPI का फुल फॉर्म है। यूपीआई प्लेटफॉर्म को अपनाने वाला पहला देश कौन बना? तो नेपाल बना। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या करा इकतीस के बाद बत्तीस नंबर, सर्वाहारी जंतु किस वर्ग में आता है? सर्वाहारी जंतु में जो है आते हैं द्वितीयक वर्ग में, जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों रहते हैं तो मांसाहारी द्वितीयक में आता है, इसलिए दोनों द्वितीयक में आता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्राथमिक उपभोक्ता में शाकाहारी आते हैं। भारत में अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा, सॉरी बिहार में अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा किस जिला में होता है? तो अधिकतम वर्षा जो है किशनगंज में होता है। किशनगंज ऑप्शन नंबर बी में है, यहाँ सही है। अगला प्रश्न संख्या करा है, और बिहार में सबसे कम वर्षा कहाँ होता है? तो बिहार में सबसे कम वर्षा औरंगाबाद में जो है होता है। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि कवक फफूंद का कौन सा रोग होता है? फफूंदी के द्वारा कौन सा रोग होता है? तो दाद जो है फफूंदी के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। टाइफाइड जलजनित रोग है। बीजों का सर्वोत्तम संरक्षण माने उसको रच-, रखना है बीज को, तो किससे में भंडारित करने में सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा? तो वह ठंडा और शुष्क स्थिति होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। वैश्विक तापन से क्या संभावना हो सकती है? वैश्विक ताप जो तापन मतलब ताप बढ़ने से क्या संभावना होगा? तो समुद्र के जलस्तर में वृद्धि होगा, फसल के स्वरूप में भी परिवर्तन होगा, द्वीपीय देशों को खतरा है। ऑप्शन डी हो जाएगा। उपर्युक्त सभी कारण कथन जो है सही है। अगला, लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर करता है? लोलक का आवर्तकाल उसके लंबाई पर निर्भर करता है। गर्मियों में लंबाई बढ़ जाता है, इसके कारण समय जो है सुस्त हो जाता है, घड़ी सुस्त हो जाती है।
वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण क्या है? वर्षा की बूंदें गोलाकार होने का कारण है उसके द्रव का पृष्ठ तनाव में, पृष्ठ तनाव में कमी होने के कारण गोलाकार हो जाता है। प्रकाश तरंग के वायु से कांच में जाने पर क्या परिवर्तित होता है? वायु से कांच में जाने पर उसका तरंग दैर्ध्य और वेग दोनों परिवर्तित है। आवृत्ति जो है चेंज नहीं होता, आवृत्ति हमेशा समान रहता है। ऑप्शन डी हो जाएगा। रासायनिक रूप से सूखी बर्फ को है, सूखी बर्फ क्या है? तो ठोस carbon dioxide, option number B हो जाएगा। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या? N A H C O three, sodium bicarbonate कहा जाता है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा B. C A C O three calcium carbonate का सूत्र है। उसके बाद फिर N A two C O three हो जाएगा सोड धोबा सोडा का सूत्र, इसमें टेन एच टू लगा देंगे तो। अगला प्रश्न संख्या करें, निम्नलिखित में से कौन सा एक अदिश राशि है? अदिश राशि है तो संवेग सदिश है, वेग सदिश है, कोणीय संवेग सदिश, द्रव्यमान अदिश राशि। ऑप्शन हो जाएगा सी आंसर। निम्नलिखित में से कौन स्तनपायी है? तो चमगादड़ स्तनधारी में आता है, उसके बाद समुद्री गाय भी स्तनधारी में आता है, समुद्री सी भी स्तनधारी में आता है। ऑप्शन हो जाएगा डी, आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न संख्या करा फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा मांसाहारी कीटभक्षी पौधे है? मांसाहारी कीटभक्षी पौधे तो घटपर्णी, इसी को पीचर प्लांट कहा जाता है। ऑप्शन हो जाएगा ए सही। अगला प्रश्न संख्या, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट को कहा जाता है आग, जंगल की जो आग कहा जाता है, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट को। अनुवांशिकी के जनक के रूप में किसे जाना? अनुवांशिकी के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल को जाना जाता है। ऑप्शन हो जाएगा ए सही। ह्यूगो डी ब्रिज, जो ह्यूगो डी ब्रिज को क्या कहा जाता है? तो ह्यूगो डी ब्रिज को जो है कहा जाता है उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उत्परिवर्तन के जनक ह्यूगो डी ब्रिज को कहा जाता है। अगला चार्ल्स डार्विन को कहा जाता है क्या? चार्ल्स डार्विन को विकास के सिद्धांत दिए थे, इसलिए चार्ल्स डार्विन को विकास के जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न संख्या, Charles Darwin Edward Jenner चेचक के टीका का विकास किए थे। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा ए। मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य की खोपड़ी में कुल अट्ठाईस अस्थियां होती हैं। चौदह चेहरा में होता है, आठ मस्तिष्क में होता है चारों तरफ, और छः कान में होता है। <coughs> टोटल अट्ठाईस। पायरिडॉक्सिन किस विटामिन को कहा जाता है? पायरिडॉक्सिन विटामिन सी को कहा जाता है। ऑप्शन ये सही हो जाएगा। डी को कैल्सीफेरॉल कहा जाता है, विटामिन बी टू को, बी वन को थायमिन कहा जाता है, बी टू को रेटी, बी टू का ध्यान नहीं है, विटामिन के को कहा जाता है फिलोक्विनोन। यदि किसी लेंस की क्षमता एक डायोप्टर है तो उसकी फोकस दूरी लेंस एवं लेंस की प्रकृति होगी। फोकस दूरी कितना होगा? तो एक मीटर होगा। यहाँ माइनस नहीं दिया इसलिए प्लस में है तो उत्तल लेंस होगा। ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? मूल संविधान में अट्ठाईस अनुसूचियां थे, ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा। वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान असत्य है? तो मिलान असत्य है तो मौलिक अधिकार भाग तीन में सही है, मौलिक कर्तव्य भाग चार के ए में सही है, आपात उपबंध भाग बीस गलत है। बीस में क्या है? तो संविधान संशोधन है, तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद। आपात उपबंध किसमें है? तो आपात उपबंध अठारह में है, अठारह में। राजभाषा भाग सत्रह में, ऑप्शन सही है। टोटल कितने भाग हैं? तो भाग बाईस हैं। करा इक्यावन क्वेश्चन, सभा संविधानेतर संस्था कौन सा? तो संविधानेतर संस्था कौन सा? तो ऑप्शन हो जाएगा ए, मानवाधिकार आयोग संविधानेतर संस्था, माने संविधान में इसका उल्लेख नहीं है। उसके बाद कह रहा है कि इसमें निर्वाचन आयोग का अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से उनतीस तक वर्णन है, तीन सौ राज्य वित्त आयोग का चर्चा दो सौ तैंतालीस के आई में है, लोकसभा सचिवालय का चर्चा संविधान में, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा ए। कौन सा कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे, ये उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में आए थे। तो Pethick Lawrence, A B Alexander, Stafford Cripps. William Lawrence नहीं था, आंसर हो जाएगा क्या? डी हो जाएगा। संविधान के किस भाग को भारत के नागरिकों का अधिकार पत्र कहा जाता है? तो भाग तीन को, मौलिक अधिकार को जो है भारत का मैग्ना का अधिकार पत्र यानी मैग्ना कार्टा कहा गया। ऑप्शन हो जाएगा ए सही। चार तो अभी ऊपर देख ही लिए हैं वर्णन है। भाग दस में जो है चार के चार में जो है नीति निर्देशक तत्व का वर्णन है, डीपीएसपी जिसको शॉर्ट में बोला जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा चुनाव निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित नहीं किया जाता? संपादित नहीं किया जाता है तो लोकसभा का चुनाव किया जाता है, राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, राज्यसभा का चुनाव किया जाता है, स्थानीय निकाय का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा लिया जाता है, राज्य सरकार के द्वारा निर्णय और राज्य निर्वाचन आयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी सही। भारत के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे जाना जाता है? संवैधानिक सलाहकार के रूप में जाना जाता है सर बी एन राव को। ऑप्शन हो जाएगा क्या? डी हो जाएगा। के एम मुंशी क्या था? तो के एम मुंशी को जो है उस समय क्या था? बी आर अंबेडकर को तो चुना गया था थी स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री बनाया गया था, प्रारूप समिति के अध्यक्ष बनाया गया था अंतरिम मंत्रिमंडल में। सरदार वल्लभ भाई पहले उपमंत्री थे और के एम मुंशी जो है इसका ध्यान नहीं आ रहा, आगे बता दिया जाएगा कमेंट सेक्शन में। प्रश्न संख्या, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकारा था? राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को स्वीकार किया गया था। राष्ट्रीय गान को बोले तो 24 जनवरी को स्वीकार किया गया था। राष्ट्रीय गीत 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हुआ था। उस समय कुछ ही अनुच्छेद को लागू किया गया था। ऑप्शन हो जाएगा आंसर हो जाएगा सी। राज्यसभा का गठन कब किया गया था? राज्यसभा का गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन ईस्वी को किया गया था। ऑप्शन हो जाएगा बी, संतावन का। राज्यसभा में अधिकतम 200 सदस्य 250 सदस्य हो सकते हैं। करा राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना संसद के किस अधिवेशन के द्वारा किया गया था? राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना संसद के किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था? तो निन्यानवा संविधान संशोधन 2014 के द्वारा किया गया था। इसे बाद में सर्वोच्च न्यायालय 2015 में निरस्त कर दिया था। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि सौवां संविधान संशोधन इसमें कर रहा है भारत बांग्लादेश के जमीन बंटवारा से संबंधित है। अगला प्रश्न संख्या कर रहा है कि स्व स्थान है उनसठ नंबर कर रहा है स्व स्थान इन सीटू क्या? इन सीटू में क्या होता है? एक होता है इन सीटू, एक होता है ex ex situ. Ex situ in situ में होता है कि वनस्पति को उसी के प्राकृतिक स्थान में, आवास क्षेत्र में जो है संरक्षित करना या उसका संरक्षण करना, वो जो है इन सीटू कहलाता है। एक्स सीटू होता है वनस्पति एवं जंतुओं की विलुप्तप्राय वनस्पति को संरक्षण प्राकृतिक आवास क्षेत्र से हटा करके कहीं अलग जगह पे उसका संरक्षण करना जो है एक्स सीटू कहलाता है। ऑप्शन हो जाएगा ए सही आंसर। भारत में, भारतीय संसद में अस्थायी समितियों की प्रणाली विकसित की गई थी। अस्थायी समितियों की प्रणाली विकसित की गई थी, यह कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी से किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा। अस्थायी समितियों की विभाग में कार्य बजट तथा खर्चे उनसे संबंधित विधेयक को देख रेख करती है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कर रहा है क्या? ग्रीन पीस क्या है? ग्रीन पीस क्या है? तो यह एक पर्यावरण समर्थकों का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय जो है नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में है। प्रश्न संख्या, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो बाबू महेश्वर प्रसाद। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी सही। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यक्षगान जो है कर्नाटक का लोक नृत्य है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए सही। करा ताम्रलिप्ति किस राज्य में स्थित है? ताम्रलिप्ति जो है पश्चिम बंगाल में जो है स्थित है, पश्चिम बंगाल में है। यह मेदिनीपुर जिले में अवस्थित है। इसका आधुनिक नाम तामलुक है। प्राचीन काल में यह महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बंदरगाह था। अगला प्रश्न के निम्नलिखित में से कायदे आजम के नाम से जाना जाता है। कायदे आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो मोहम्मद अली जिन्ना को जाना जाता है। अबुल कलाम आज़ाद को मास्टर माइंड के नाम से जाना जाता है। माइंड मास्टर माइंड, हाँ। इग्नाइटेड माइंड्स इसका जो है, सॉरी अबुल कलाम आज़ाद है, ये ए पी जे अब्दुल कलाम नहीं, ये प्रथम शिक्षा मंत्री बने थे। खान अब्दुल गफ्फार खान को किस नाम सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे आंसर शेख मुजीबुर रहमान को बंगबंधु के नाम से जाता है। आंसर हो जाएगा ए।
महात्मा गांधी का समाधि स्थल क्या है? महात्मा गांधी का समाधि स्थल राजघाट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। शांतिवन चाचा जवाहरलाल नेहरू का है। महाप्रयाण घाट कर्मभूमि कर्मभूमि शंकर दयाल शर्मा का, ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ आंसर बी। महाप्रयाण घाट किसका है? तो राजेंद्र प्रसाद का महाप्रयाण घाट है। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या करा sixty seven number, sixty seven करा मार्च 2022 में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 की बैठक कहाँ हुआ था? तो ये ढाका बांग्लादेश की राजधानी में किया गया था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सिक्सटी सेवन का ए हो जाएगा। ठीक है, इसका आयोजन हुआ था चार मार्च, अब उसमें तो दिया हुआ है चार मार्च को किया गया था। स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत शिक्षा मंत्रालय द्वारा कब किया गया था? तो 2018 ईस्वी में स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत किया गया था। अजंता की गुफाएं किस राज्य में? अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। उनहत्तर करा कि निम्नलिखित में से किस देश में सबसे ऊंची मस्जिद है? तो मिस्र में सबसे ऊंची मस्जिद है। इसका नाम क्या है? तो सुल्तान हसन मस्जिद नाम है। अगला प्रश्न संख्या प्रश्न मैथ रीजनिंग का है, जिसका कि पीडीएफ प्राप्त करके आप खुद से बना सकते हैं और इसका टेलीग्राम से पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहता है। Thank you, धन्यवाद।